दिल्ले में किसानों की रैली में हुए दंगे को लेकर सोलन बाचियों ने अपनी तीकी प्रतिक्रियाएं दी हैं। मार्च में गए थे उनमें से कुछ लोगों का इरादा ठीक नहीं था। इस घटना ने सभी को शिरमजार किया है इस तरह की घटनाएं नहीं होनी चाहिए थी। भी केंदर सरकार को करना चाहिए था लेकिन स्थिती नियंदरन से बाहर हो गई। उनने कहा कि किसानों के वेश में कुछ दंगाई भी तलवारों लाठियों और घोड़े पर सवार होकर रैली में देखे गए। उनने रैली में आने से पुलिस ने क्यों नहीं रोका, पुलिस प्रशासन ने इतनी डील क्यों दी। उनने कहा कि किसानों ने शांती प्रेडंग से रैली निकालने के लिए कहा था लेकिन उनके द्वारा बहां उग्र परदर्शन किये गए जहां तक कि लाल क्ले पर जंडा भी फेराया गया जो बेहतकलत है। इस खटना से निशित क्रूप से किसान आदोलन को ख्रती पहुं चलेंगे एक ट्रैक्टर चलेगा ट्रॉली भी नहीं चलेगे। मेरे को सबसे बड़ी बात यह है कि गौवर्मेंट ने ओफिशल ने यह कैसे मान लिया कि इतना बड़ा हजूम इतना बड़ा हजूम आया है और उसमें मिस्क्रिंट्स नहीं होंगे। आप मैजन नहीं कर सक है कि मैंने खुद देखा है संडे को जो जितना ट्रैक्टर सिंगू बॉर्डर की तरफ गया है उन्हों मिस्क्रिंट्स ने गलती की मान ली वो तो एक्सपेक्टेड थी कि यह होगी और इसमें गलती आये में मेरा जो परसनली कहना है कि एड्मिस्ट्रेशन पुलिस उनको इस चीज की तैयारी पहले करने चाहिए थी या तो वोट बैंक के वज़े से डर गें इसलिए उन्होंने कुछ नहीं किया पर यह गलती तो है कि जब उनको पता है कि इतनी दुनिया है तो उसमें अगर पांच परसन ने भी गड़़ड की है तो यू शुड है बिन प हमारी प्राचीन दरोहर है उस पर जंडा फराया गया यह गलत ही है और हम इसकी बहुत निंदा करते हैं अगर उनको प्रोटेस्ट करना था तो उसके कई रूप होते हैं लेकिन यह रैली निकाल के आपने पूरी दुनिया को दिखा है कि आप किस तरह से कर रहें तो यह गल बात हमारे हाथों में आ जाए और यह जो अंदोलन था यह बहुत ही शांती प्रुक चला हुआ था लेकिन कुछ स्रार्थी तत्पों के बीच में आ जाने से यह अंदोलन को जो एक शती पहुंती है और मेरे शाब से ऐसा होना नहीं चाहिए था स्रार्थी तत्पों ने ही किशानों के साथ ऐसे घटना को अंजाम दिया है जब सरकार को पता था कि भी ट्रेक्टर रेली निकल रही है रास्ते में इतने बेरियर थे वहाँ पर उन्हें डाइवर्ट किया जाता रोका जाता तो यह शैद घटना इस परकार से रंगना लेत है मगर सबसे बड़ी बात है कि सरकार आंखे मत करके लगभुत साथ दिनों से यह अंदोलन चल रहा है और इस बात को बड़े लाइटली ले रही है बड़े कम तर आंक रही है यह सरकार की एक गलती है सरकार को चाहिए था कि जब उन्हें परमीशन दी थी तो उस परकार से उनके साथ जब कोई जलूस निकलता है कोई करता है पूरी पुलिस पूरा जो सरकारी तंत्र है वो साथ होता है देखता है कि किसी परकार की कोटा ही जलूस में ना हो मगर ऐसा लगता है कि सरकार ने सिरफ इतना ही आदेश परमीशन दे कर सारी जिम्मेवारी से हाथ पला ज इस प्रकार से सरकार को ध्यान देना चाहिए था और अंदोलन कारियों को भी किसानों को भी यह बात सोचनी चाहिए थी कि उनका जो कारेक्रम है वो शांति बूर्वक रहे ताकि क्योंकि इस घटना से अंदोलन को भी चोट पहुंचती है